रावण जलाने के साथ साथ शस्त्रों की पूजा करो। देखिए, एक तरफ आपकी, आप जिस व्यवस्था को मानते हैं, जिस विचारधारा को मानते हैं, वो कहते हैं कि हम शस्त्रों को छोड़ देंगे। दूसरी व्यवस्था क्या कह रही है कि आपको शस्त्रों की पूजा करनी है। एक व्यवस्था जो है, बुद्ध की व्यवस्था जो है वो ज्ञान का आदान प्रदान करती हैं और अपने साथ समाहित कर लेती हैं। और दूसरी तरफ आप देखें तो रावण जलाने की प्रथा है।
12 अक्टूबर और रात के दो बजकर सात मिनट पर इस वक्त हम लोग मौजूद है नागपुर की ऐतिहासिक Dikshabhoomi. आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं Dikshabhoomi किस तरीके से सजाया गया है और इसके पीछे के काफी कुछ कारण है। Dikshabhoomi पर हर वर्ष सम्राट अशोक विजयादशमी के दिन बड़े पैमाने पर लोग यहाँ पर आते हैं, नमन किया जाता है और उसके पीछे के काफी कुछ कारण भी है। सम्राट अशोक विजयादशमी को जिस तरीके से फिर एक बार बाबासाहाब ने इतिहास को जीवित करने का काम किया, जो इस देश के अंदर तमाम दलित, आदिवासी और पिछड़े जिनको कहने का हक अधिकार नहीं थे, जो तमाम लोग जानवर से भी बदतर जिंदगी जी रहे थे, उसमें खास तौर पर अगर दलित तबके की बात करेंगे जिनको गांव के बाहर रहने के लिए इस देश के अंदर में जातिवादी मनुवादी व्यवस्था ने मजबूर किया, उनको शिक्षा से वंचित रखा गया, धन संचय करने से रोका गया, हाथों में शस्त्र लेने नहीं दिया गया और इतना ही नहीं तो तमाम राजसत्ता को भी हथियाने का काम किया। और ऐसे में ये तमाम अधिकारों को जब इस देश के अंदर सम्राट अशोक ने, अ, इस देश में बुद्धिज्म को, बुद्ध और उनके धम्म को अपनाया, उसे कहा जाता है सम्राट अशोक विजयादशमी। और इसी के साथ साथ इसी इतिहास को पुनर्जीवित करने के लिए और उस याद को फिर एक बार अपने समाज के बीच गौरवान्वित महसूस करने के लिए इस देश में डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर ने नागपुर की इसी Dikshabhoomi पर अपने लाखों अनुयायियों को बौद्ध और उनके धम्म की दीक्षा दी थी। और इसी दिन को मनाने के लिए, उस दिन को याद करने के लिए बड़े पैमाने पर लोग बाबासाहाब को नमन करने के लिए आते हैं। नमन इसलिए कि अगर बाबासाहाब ने इस देश में तमाम दलितों, आदिवासियों, पिछड़ों को बुद्धिज्म नहीं दिया होता, बुद्ध और उनके धम्म की दीक्षा नहीं दी होती, तो जानवर से जो भी बदतर जिंदगी इस देश के अंदर बहुजन बहुसंख्यक लोग जो जीवन जी रहे थे, वो जीवन आज वो जीते हुए दिखाई देते। लेकिन परिवर्तन हुआ, जिसे धम्म चक्र परिवर्तन कहा जाता है। और ये परिवर्तन एक ऐसा परिवर्तन जिसने देश और दुनिया में एक ऐसी ऐतिहासिक छाप छोड़ दी जिसको लेकर आज भी बार-बार याद किया जाता है। इन तमाम मसलों को लेकर हम चर्चा बातचीत करने वाले हैं और रात के इतने बजे, तकरीबन दो बजे ब-, बजे के समय हो चुका है और यहाँ पर हम चर्चा करने के लिए, अ, यहाँ पर मौजूद है कि आखिर सम्राट अशोक विजयादशमी एक और इसी के साथ साथ 14 अक्टूबर 1956 जब बाबासाहाब ने इस इस नागपुर के Dikshabhoomi में बुद्ध धर्म की दीक्षा दी, इसके पीछे का क्या कुछ वास्तविकता है, काफ़ी कुछ कंफ्यूजन भी चलता है। इस ये कंफ्यूजन के पीछे की क्या सच्चाई है, वो तमाम चीज़ें जानने समझने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ हमारे चैनल के को फाउंडर engineersneha जी है। स्नेहा जी, बहुत बहुत स्वागत है।
जी, जय भीम।
सबसे पहले यही जानना चाहेंगे कि नागपुर के Dikshabhoomi में आज हम मौजूद है, बातचीत कर रहे हैं, रात का इतना समय हो चुका है तभी भी हमारे दर्शकों को हम वो खबर दिखा रहे हैं जो कि इस देश का मनुवादी जातिवादी मीडिया नहीं दिखाता। क्या कहना चाहेंगे सबसे पहले इस पवित्र भूमि को लेकर?
पराग जी, ये जो Dikshabhoomi है ये नागपुर में स्थित है। ये हमारे पूर्वजों की पाक वो पाक भूमि, पवित्र भूमि इसे कह सकते हैं, जहाँ पर बुद्धिज़्म को जिंदा रखा गया और उसी उन्हीं चीज़ों को डॉक्टर बाबासाहेब अंबेडकर इन्होंने उसे पुनः जीवित करने का काम किया। और ये वो भूमि है जहाँ से आप गुलामी से मुक्त, आज़ादी की आज़ाद जो श्वास है वो यहाँ यहीं से आज़ाद सांस ये इसी भूमि से ली गई। वो तमाम लोग जिन्हें धर्म के नाम पर आपको इंसान नहीं समझा गया, धर्म के नाम पर आज पहला आज का जीवन, फिर पुनर्जन्म और फिर अगला जन्म, इसी चक्कर में उसको उलझा कर रखा और इसी उलझन में उसकी पूरी ज़िंदगी बर्बाद हो रही थी। तो ऐसे में बाबासाहाब अंबेडकर इन्होंने ये सारी मिथ्या से मुक्ति करवा के उन्हें कैसे जीवन जिया जाता है, कैसे जिया जाना चाहिए, वो तमाम चीज़ें बुद्धिज़्म के माध्यम से बताने का प्रयास किया और एक बहुत बड़ा बदलाव हम समाज के अंदर देख पा रहे हैं। और जैसा कि आपने कहा कि वो समाज जो कभी गांव के बाहर रहा करता था, जिसके कमर में झाड़ू था, गले में घड़ा था, आज वो समाज जो है वो यहाँ इसलिए आता है क्योंकि वो इंसान बन गया और वो उन्हें इंसान बनाने वाले डॉक्टर बाबासाहेब अंबेडकर है, तथागत गौतम बुद्ध है।
यहाँ पर जिस तरीके से बड़े पैमाने पर लोग आते हैं हर वर्ष और इतिहास भी बनता है, इतिहास इस प्रकार का कि इतिहास और रिकॉर्ड भी कहना चाहिए कि सिर्फ यहाँ पर लोग नमन करने के लिए, बाबासाहाब को वंदन करने के लिए, यहाँ से प्रेरणा लेने के लिए ही नहीं आते। जब देखा जाता है तो ये देखने को मिलता है कि बड़े पैमाने पर लोग यहाँ पर जो आते हैं, लाखों की संख्या में आते हैं और पूरे भारत और बाकी देश के और आसपास के विदेशों से भी लोग यहाँ पर नागपुर की Dikshabhoomi पर आते हैं। तो ये देखा जाता है कि किताबें बड़े पैमाने पर यहाँ पर बिकती है और वो किताबें इस तरीके से होती है, इस तरीके से उसको बिक्री होती है कि वो विश्व रिकॉर्ड तक बनाती है, तो करोड़ों की संख्या में। तो ये चीज़ें, इसके पीछे का क्या वास्तविकता है? किताबें हर बहुजन समाज के तमाम कार्यक्रमों हो, विजयादशमी हो या फिर धम्मचक्र प्रवर्तन हो, बाबासाहाब की जयंती हो, तमाम कार्यक्रमों में किताबें बड़ी अहमियत दिखती है।
देखिए, किताबों का जो मुख्य कारण है, वैसे तो अगर आप सब जगह देखेंगे जहाँ पर भी अम्बेडकराइट लोग हों वो किताबों का आदान प्रदान करते हैं, लेकिन Dikshabhoomi एक ऐसी जगह है जहाँ पर सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड तोड़ किताबें जो है वो बेची जाती हैं, खरीदी जाती हैं। और इसका मुख्य कारण हमको लगता है कि ये वर्ण व्यवस्था में इसका जवाब जवाब होना चाहिए। क्योंकि वर्ण व्यवस्था ने जब चार वर्ण बनाए और पहला वर्ण बनाया तो पहले वर्ण में ब्राह्मण बनाया और बताया कि ये ज्ञान ले सकता है, ज्ञान दे सकता है, लेकिन वो ज्ञान किसको देगा वो ही डिसाइड करेगा। और शूद्रों को उसके खिल-, उसके विरुद्ध रखा, शूद्रों को कहा ना तुम ज्ञान ले सकते हो ना दे सकते हो। लेकिन जब ये जो गैप थी कि एक ले सकता है और दे सकता है और वही डिसाइड करेगा किसको देना, और एक ले ही नहीं सकता था, तो ये जो गैप थी, इस गैप को फिल करने का काम फुले शाहू बाबासाहाब इन्होंने किया। और वही कारण है, वही मुख्य कारण है कि भाई हमको हजारों हजारों सालों तक ज्ञान अर्जन से दूर रखा, ज्ञान से वंचित रखा, पढ़ने लिखने के अधिकार से वंचित रखा, और उसके बाद जब मौका मिला तो आज बहुजन समाज के जो लोग हैं वो किताबों से सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं। और इसकी, इसके पीछे एक और भी कारण है, क्योंकि बाबासाहाब अंबेडकर किताबों से बहुत प्रेम करते थे। तो किताबें यह ज्ञान अर्ज-, ज्ञानार्जन करने का मुख्य सोर्स है, और उस सोर्स को लेकर आज बहुजन समाज के लोग जो है वो दीवाने हैं, वो किताबें खरीदना चाहते हैं। और यही चीज़ है Dikshabhoomi में लोग द-, देश विदेश ऐसी कोई किताब नहीं जो मूवमेंट से संबंधित हो और वो किताब यहाँ ना मिले। तो ऐसी अलग-अलग भाषाओं में और बाबासाहाब का लिटरेचर हो या फिर बाबासाहाब में पर जिन्होंने लिटरेचर लिखा उनका, अ, उन, अ, वो लिटरेचर हो या फिर अन्य महापुरुषों का लिटरेचर हो, महानायिकाओं के संबंधित हो, हर प्रकार की किताबें धम्म से रिलेटेड, सामाजिक आंदोलन से रिलेटेड, राजनीतिक आंदोलन से रिलेटेड, बहन मायावती और मान्यवर कांशीराम साहब तक की, अ, से संबंधित जो लिटरेचर है वो सारी चीज़ें आपको Dikshabhoomi में मिलती है।
बाबासाहाब ने जब इस नागपुर की पवित्र भूमि पर जो दीक्षा देने का काम किया, उन्होंने जिस समय को चुना वो सम्राट अशोक विजयादशमी का दिन माना जाता है। इतिहास से क्या कुछ ताल्लुकात रहा होगा, क्या उस समय में बाबासाहाब की सोच रही होगी कि उन्होंने सम्राट अशोक विजयादशमी का ही दिन चुना। और अगर तारीख की बात करेंगे तो तारीख उस समय थी 14 अक्टूबर 1956। इसके पीछे का क्या कुछ आपको इतिहास और बैकग्राउंड नजर आता है?
देखिए, इसको, इसको लेकर काफ़ी कन्फ्यूजन भी है लोगों में, क्योंकि आज जैसे 12 तारीख है, कुछ लोग 14 को आना चाह रहे हैं और 14 को आने के पीछे का उनका का-, कहना ये है कि बाबासाहाब ने 14 अक्टूबर 1956 को धम्म दीक्षा दी थी। लेकिन, अ, इसका ऐतिहासिक बैकग्राउंड हम देखते हैं, बाबासाहाब अंबेडकर को ये जो 14 अक्टूबर को 1956 को जो उन्होंने प्रो-, अ, धम्म दीक्षा किया, इस प्रोग्राम को वो रिलेट करना चाहते थे। कैसे?
बुद्ध से, और वो बुद्ध से कैसे? वाया सम्राट अशोक। देखिए ये अशोका विजयादशमी जो हम मना रहे हैं, इसे ये इसी नागपुर की भूमि पर रेशम बाग में वो दशहरा हो जाता है, वहीं पर शस्त्रों की पूजा की जाती है और यहाँ Dikshabhoomi में पाँच किलोमीटर के अंतराल पर Dikshabhoomi में यहाँ की तो किताबों का आदान प्रदान होता है और यहाँ विज, अशोक विजयादशमी मनाई जाती है।
हम्म।
यहीं बुद्ध का धम्म स्वीकार किया जाता है और लाखों लोग यहाँ पर हर साल हिंदू धर्म छोड़ते भी हैं। तो ये इसके पीछे का एक मुख्य कारण यह है कि सबसे पहले धम्मचक्र प्रवर्तन मतलब अपना जो जो भी जानकारी उन्हें प्राप्त हुई, तो बुद्ध को जब लगा कि हमें ये जानकारी प्राप्त हुई कि भाई इस देश के देश और दुनिया के अंदर कुछ लोग दुखी हैं और उनके दुख का क्या कारण है, ये चीज़ें जब बुद्ध को पता चली तो बुद्ध को लगा ये किसे बताएं, कैसे बताएं। तो उन्होंने जब पहली बार बताया तो वो ब, वो उनको ये ज्ञान प्राप्त होता है बोध गया में, लेकिन वो बताने के लिए सारनाथ जाते हैं और सारनाथ जाकर अपने पांच पंचवर्गीय भिक्षुओं को ये बात बताते हैं। जब वो अपना पहली बार अपनी जो शिक्षा दीक्षा है वो पहली बार अपने भिक्षुओं को जब बताते हैं, उसे कहते हैं पहला धम्मचक्र प्रवर्तन। उसके कुछ सालों के बाद, 300 सालों के बाद सम्राट अशोक एक बुद्धिस्ट राजा, चक्रवर्ती राजा होते हैं और उनके सब लोग जानते हैं कि कलिंग के युद्ध के बाद कैसा क्या उनका हृदय परिवर्तन हुआ और वो उस समय अपनी तलवार को छोड़ते हैं और कहते हैं कि अब वो शस्त्र धारण नहीं करेंगे और शस्त्रों को त्याग देते हैं और फिर वो बुद्ध के मार्ग पर चलने लगते हैं। एक हो गया वो धम्मचक्र प्रवर्तन जब बुद्ध ने अपने पांच पंचवर्गीय भिक्षुओं को दिया। दूसरा, सम्राट अशोक ने जब धम्म को स्वीकार किया। दो घटनाएं हो गई और ये दो घटनाओं को तो सम्राट अशोक के बाद जब प्रतिक्रांति होती है, पुष्यमित्र के आने के बाद, पुष्यमित्र शुंग के आने के बाद जब बृहद्रथ खत्म हो जाते हैं, तो यही जो अशोक विजयादशमी कहो या फिर जिसे दस दिनों का जो महोत्सव मनाया जाता है सम्राट अशोक के शासनकाल में मौर्य मौर्यों के माध्यम से, उन चीज़ों को बदल कर उसे दशहरे में बदल दिया जाता है। और फिर दशहरे का मकसद होता है रावण जलाओ। फिर दशहरे का मकसद होता है कि रावण जलाने के साथ साथ शस्त्रों की पूजा करो। देखिए एक तरफ आपकी, आप जिस व्यवस्था को मानते हैं, जिस विचारधारा को मानते हैं, वो कहते हैं कि हम शस्त्रों को छोड़ देंगे। दूसरी व्यवस्था क्या कह रही है कि आपको शस्त्रों की पूजा करनी है। एक व्यवस्था जो है बुद्ध की व्यवस्था जो है वो ज्ञान का आदान प्रदान करती हैं और अपने साथ समाहित कर लेती हैं। और दूसरी तरफ आप देखें तो रावण जलाने की प्रथा है।
तो ये जो आप चीज़ मतलब ये जो तुलनात्मक चीज़ें आप समझाने की कोशिश कर रही है, ये अगर बाबासाहाब के लिटरेचर को हम पढ़े तो हम क्रांति और प्रतिक्रांति जहाँ से नज़र आती है, शायद ये उसी का ही एक जो है वो भाग हो सकता
हाँ, तो उसमें ये क्रांति और प्रतिक्रांति एक सा, एक साथ चलती रही। तो सम्राट अशोक के बाद जब प्रतिक्रांति हुई तो उन्होंने अशोका विजयादशमी को दशहरे में तब्दील किया। बाबासाहाब अंबेडकर ने देखा कि 1956 में, देखो 1955 में भी वो कर सकते थे, लेकिन उनको एक पर्टिकुलर गैप देखो तो बाबासाहाब अंबेडकर ने 21 साल पहले कहा कि हम हिंदू धर्म छोड़ देंगे, लेकिन 1956 को लिया और 1956 को उन्होंने 14 तारीख चुनी, 14 तारीख नहीं चुनी। एक्चुअली उन्होंने, उनको पता था कि अशोका विजयादशमी अब दशहरे में तब्दील हो गया और अब अगर इस दशहरे में जो तब्दील हुआ है इसको बुद्ध के परंपरा से भी जोड़ना था और साथ में सम्राट अशोक से भी जोड़ना था। तो सम्राट अशोक से जोड़ने के लिए और बुद्ध की परंपरा से जोड़ने के लिए उन्होंने ढाई हजार साल जब पूरे हुए इस इस धम्म चक्र प्रवर्तन को जब पहली बार बुद्ध ने कहा दिया था, सारनाथ में दिया था, उस घटना को ढाई हजार साल कहाँ पूरे हो रहे हैं, 1956 में। तो जब 1956 में ढाई हजार साल पूरे तो बुद्ध ने कहा, बाबासाहाब अंबेडकर ने इन ढाई हजार सालों के जो गैप को फिलअप करने के लिए कुछ इसे क्या की पॉइंट्स लिए, तो उस की पॉइंट्स में धम्म चक्र प्रवर्तन है, उसी की पॉइंट्स में अशोका विजयादशमी है और उसी में दशहरा, जिस जो अशोका विजयादशमी को प्रतिक्रांति करके दशहरे में तब्दील किया, उस दशहरे को बाबासाहाब अंबेडकर ने वापस अशोका विजयादशमी बनाकर धम्म चक्र प्रवर्तन में तब्दील किया।
अगर मान लीजिए चौदह तारीख उस समय में थी, अगर वो पंद्रह तारीख भी होती तो बाबासाहब पंद्रह तारीख को धम्म धम्म चक्र प्रवर्तन यहाँ पर करते।
हाँ, अगर दशहरा आता, दशहरा अगर पंद्रह को आता 1956 में, तो बाबासाहाब अंबेडकर बेशक वो पंद्रह को करते या सत्रह को करते, अठारह को करते। हालांकि उसके बाद मतलब एक मुख्य जो धम्म दीक्षा का जो कार्यक्रम था, धर्मांतरण का जो कार्यक्रम था, वो मुख्य तौर पर नागपुर Dikshabhoomi में था और इसीलिए यहाँ की डेट जो है वो ऐतिहासिक जो घटनाएं हैं उससे जोड़ी गई। लेकिन इसके बाद सोलह को उन्होंने चंद्रपुर में दिया, सत्रह को उन्होंने वर्षा में दिया, तो ऐसी छोटी मोटी धम्म दीक्षा के जो कार्यक्रम है वो भी चलते रहे। लेकिन ये जो मुख्य था जहाँ पर लगभग लाखों लोग आए थे, उसको उन्होंने एक हिस्टोरिकल जो स्वरूप है वो देने के लिए उन्होंने दशहरे को, जिन्होंने धम्मचक्र प्रवर्तन को, फिर दशहरा और उसको जिन लोगों ने दशहरा मनाया अशोका विजयादशमी को छोड़कर, जिन्होंने शस्त्र छोड़ा और उन्होंने शस्त्र पूजने की बात की, फिर बाबासाहब ने कहा कि अब हम फिर से जो है वो शस्त्रों को छोड़ने वाली जो परंपरा है और बुद्ध को स्वीकारने वाली जो परंपरा है उसे अडॉप्ट करेंगे। तो ये चीज़ें हैं क्रांति प्रतिक्रांति, जिन चीज़ों जो, जो बात समझ आ जाती है तो इतनी दिक्कतें नहीं होती। हमारे लोगों को लग रहा है कि चौदह को क्यों नहीं, तो चौदह चौदह अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन का बुद्ध से कोई नाता नहीं है, सम्राट अशोक से कोई नाता नहीं, इसीलिए चौदह से कोई नाता नहीं।
हाँ। बाबासाहाब का पूरा कार्य क्षेत्र देखें तो बाबासाहाब का कार्य क्षेत्र मुख्यतः मुंबई रहा, दिल्ली रहा, पूरे देश में काफ़ी जगह पर बाबासाहाब ने अपना कार्य क्षेत्र रखा और अनेकों अनेकों जगह पर उन्होंने अपना आंदोलन चलाया। खास तौर पर बुद्ध धर्म की दीक्षा नागपुर में ही देने का क्या उसके पीछे का औचित्य बाबासाहाब का होगा?
देखिए पराग जी, हमने पहले ही कहा कि ये हमारी पवित्र भूमि है, ये पाक वो जगह है। देखिए हमारा इतिहास ये कहता है कि नागों ने, नागवंशियों ने बुद्ध के परंपरा को उसका जतन किया, बुद्ध की संस्कृति को संभाल कर रखा और उन लोगों का जो राजपाट रहा या उन लोगों का जो रहने का जो इलाका रहा वो नाग नदी के किनारे, और वो नाग नदी जो है वो नागपुर से होकर बहती है और उसी नाग नदी के किनारे बसने वाले जो नागवंशीय लोग थे उन्होंने इस नागपुर की, इस नाग भूमि की संरक्षण का संरक्षण किया, इसकी स्थापना की और यहाँ पर बुद्ध की परंपराओं को का उन्होंने जतन किया। तो ये हमारी हिस्टोरिकल भूमि रही और बाबासाहेब अंबेडकर ये जानते थे कि ये जो नागवंशीय लोग हैं ये नागपुर के आसपास रहने वाले लोग हैं, नाग नदी के किनारे रहने वाले लोग हैं, इनकी सभ्यता मतलब बौद्ध परंपरा, बौद्ध संस्कृति जो है ये नाग नदी के किनारे बसने वाली संस्कृति है। तो उन लोगों को ढूंढा उन्होंने और उस उस जगह को ढूंढा और फिर उन्होंने पूरे देश को छोड़कर उन्होंने नागपुर को जो है नागपुर को चुना। तो इसमें हम इसमें हमारा जो वंश है, हमारे पुरखों की ये ज़मीन है, हमारे पूर्वजों की ये भूमि है और वो पूर्वज जिन्होंने बुद्धिज़्म को जतन किया, बुद्ध बौद्ध परंपराओं को स्वीकार किया और उस सभ्यता का लालन पालन किया।
तो ये तमाम चीज़ें हमने समझने के पीछे की कोशिश की है और काफ़ी ज़्यादा जो है वो कन्फ्यूज़न चौदह अक्टूबर को लेकर होता है, चौदह अक्टूबर को लेकर होता है और इसी के साथ साथ सम्राट अशोक विजयादशमी जो मनाई जाती है उस दिन पर भी कहीं ना कहीं कंफ्यूजन होता है कि आखिर कब Dikshabhoomi में आया जाए और Dikshabhoomi की यहाँ पर दर्शन किए जाए, ये चीज़ें चलती है। लेकिन खास तौर पर यहाँ पर जो कार्यक्रम आयोजित होते हैं, ये यहाँ पर जो कार्यक्रम Dikshabhoomi में आयोजित किए जाते हैं ये उसी दिन होते हैं जहाँ जिस दिन सम्राट अशोक विजयादशमी होती है उसी दिन यहाँ पर कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं नागपुर में।
Dikshabhoomi पर, न कि 14 अक्टूबर को किसी भी तरीके के कोई कार्यक्रम यहाँ पर होते हैं। हाँ, अमूमन तौर पर यही देखा जाता है कि नागपुर में खास तौर पर जो रहने वाले लोग हैं वो लोग 14 अक्टूबर को आते हैं, क्योंकि उनका ये मानना है कि जिस दिन सम्राट अशोक विजयादशमी होती है उस दिन यहाँ पर काफ़ी सारे लोग होते हैं और वो जिस तरीके से इत्मीनान से वो यहाँ पर आकर तमाम चीज़ें समझने की, अनुभव करने की जो कोशिश उनकी होती है वो नहीं कर पाते, इसलिए 14 अक्टूबर को ही वो आते हैं, यही उन्हें मान्यता देखी जाती है। तो अब एक चीज़ और देखी जाती है सोशल मीडिया पर, मेन स्ट्रीम के मीडिया पर तमाम चीज़ें हम देखते हैं, खासतौर पर हम मीडिया से ताल्लुकात रखते हैं कि यहाँ नागपुर की Dikshabhoomi पर पूरे भारत से लोग आते हैं और लाखों की संख्या में यहाँ पर लोग एकत्रित होते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी चंद लोग इसी नागपुर में शस्त्र पूजा करते हैं। उसको मेन स्ट्रीम का मीडिया, इस देश का मनुवादी मीडिया बड़े पैमाने पर पूरा दिन दिखाने की कोशिश करता है, लेकिन यहाँ के इस बड़े जमावड़े को दिखाने का काम नहीं किया जाता। क्या इसके पीछे का कारण मानते हैं?
देखिए, शस्त्र पूजा जो है वो हिंदू परंपरा का हिस्सा है और जनरली लोगों ने हिंदू परंपरा को, मीडिया ने हिंदू परंपरा को स्वीकारा, उसने ये माना कि ये हमारी परंपरा है और इसी वजह से अब उसके पीछे भले ही उनका जो मकसद है या फिर जो इतिहास है वो वो इतिहास हमारे लिए वो इतिहास न होकर हमारे लिए तो भाई वो तो संघर्ष है और हमारे लिए तो वो प्रतिक्रांति ही है। लेकिन मीडिया ने इसे स्वीकार किया कि ये हिंदू परंपरा का हिस्सा है, उन्हें उन्हें दिखाया जाता है। यहाँ जैसे कि शस्त्र पूजा की जब आप बात करते हैं तो चूँकि ये इसी नागपुर की भूमि में जहाँ पर कभी बौद्ध सभ्यता यहाँ विकसित हुआ करती थी, बौद्ध पर बौद्ध संस्कृति यहाँ विकसित थी, यहीं पर रेशम बाग में आरएसएस का हेडक्वार्टर है। और कई बाबासाहाब को बाबासाहाब को कई लोगों ने ऐसा भी कहा कि शायद आपने नागपुर इसलिए चुना होगा चूँकि आरएसएस का हेडक्वार्टर है। बाबासाहाब ने कहा कि ऐसा मुझे बिल्कुल भी इतना सा भी जो तीड़ मात्र कहते हैं, मतलब बहुत कम से कम इतना सा भी मुझे बिल्कुल भी ये ख्याल नहीं आया कि इस वजह से मैं यहाँ करूँ। इसके पीछे का मकसद यही था कि ये नागों की भूमि है और इस नाग भूमि में, नागलोक में हम बुद्धिज़्म स्वीकार करें। लेकिन यहाँ आप देखो, हम हम बचपन से आ रहे हैं, ऐसा कभी नहीं हुआ कि दसवीं बारहवीं में अगर आप हैं तो ही नहीं हम आए, आप आए। लेकिन जितने साल से हम देख रहे हैं और लगभग ये तीस सालों का ज़माना हुआ, लाखों की भीड़ यहाँ रही। मेन स्ट्रीम की मीडिया ने कभी ये नहीं बताया। हमने कभी टीवी अखबारों में अखबारों में तो अभी अभी आने भी लगा है कि इतनी लोग आए, इतने लोग आए, किताबें इतना हुआ, इतना रिकॉर्ड रहा, लेकिन मीडिया में ये अब तक नहीं आता था। देखो सोशल मीडिया आया, लोगों ने, आप देखो जो लोग चल रहे हैं ना, उनके हाथ में अपना एक मीडिया है।
अब ये किसी मीडिया के भरोसे नहीं है और अब ये लोग खुद ही बताते हैं कि हम Dikshabhoomi पहुंच गए, देखो अपनी खुद की तस्वीर निकाल, तस्वीर भेज रहे हैं, क्या एक्टिविटीज़ हो रही वो चीज़ें भी वो लोग दिखा रहे हैं। <clears throat> Main stream के मीडिया ने कभी Dikshabhoomi को कवर नहीं किया और कवर किया तो ऑफिशियली किया, ये नहीं बताया कि यहाँ पर कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक लोग आते हैं। उन्होंने ये नहीं बताया कि यहाँ सिर्फ भारत के लोग नहीं आते बल्कि चापा, जापान, चीन और म्यांमार के लोग आते हैं, भिक्षु संघ आता है और, और भी विदेशों में जहाँ जहाँ पर भी बौद्ध धर्म पहुँचा, श्रीलंका पहुँचा, अमेरिका पहुँचा, हर देश से यहाँ पर लोग पहुँच रहे हैं, है ना। और ये चीज़ें हमको कब पता चलती है? जब हम थोड़े बहुत मीडिया को पहचानने लगते हैं, जानने लगते हैं और फिर हमें लगता है ये चीज़ें तो टीवी में दिख ही नहीं रही हैं। और फिर अब जो छोटे-मोटे चैनल्स ने दिखाना शुरू किया, उसके बाद से ये अब जो चीज़ें हैं वो थोड़ी बहुत हम देख पा रहे हैं। पराग जी।
यहाँ पर जिस तरीके से हम लोग मौजूद है, आप तमाम हमारे पीछे जो लोग यहाँ पर जाते हुए दिखाई दे रहे हैं, तकरीबन अगर समय आपको बता दूं दो बजकर चार मिनट में हमने वीडियो की शुरुआत की थी, अभी दो बजकर उनतीस मिनट होने जा रहा है और लगातार लोगों का तांता लगा हुआ है। अभी भी लोग Dikshabhoomi के अंदर जाकर वहां पर नमन कर रहे हैं, बाबासाहाब को धन्यवाद अदा कर रहे हैं, बुद्ध और धम्म को जिस तरीके से बाबासाहाब ने उन्नीस सौ छप्पन में दिया उनका शुक्रिया अदा किया जा रहा है और यहाँ से वो प्रेरणा ली जा रही है जिसके कारण अपने जीवन में बुद्ध और धम्म के, के माध्यम से एक बड़ा परिवर्तन किया जा सके, अपने घर परिवार में एक सही और सदाचार, सदाचारी वाला जीवन जिया जा सके। आखिर में यही मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि तमाम हमारे जो दर्शक है जब तक पूरे भारत से जो हमारे बड़े पैमाने पर जो हमारे व्यूवर्स है वो देख रहे हैं, उनको क्या संदेश होगा नागपुर के इस Dikshabhoomi के प्रांगण से?
पराग जी, हम, हम National Chaupal के माध्यम से ये संदेश देना चाहेंगे कि बहुजन समाज का अपना जो इतिहास है वो इतिहास, उसकी लिंक टूटी हुई है, कई इतिहास जो है वो आधा अधूरा है या फिर पूरा है लेकिन जुड़ा हुआ नहीं नज़र आता। आप बुद्ध का धम्मचक्र प्रवर्तन पढ़ते हैं, फिर आप सम्राट अशोक का पढ़ते हैं, फिर बाबासाहाब का पढ़ते हैं, तो ये चीज़ें जो है इसे लिंक करने का काम हमारा अपना है। और अगर हम इसे लिंक करते हैं तो ये हमें प्रेरणा देने के लिए ये बहुत ही मजबूत एविडेंस साबित होता है। और अगर हम ऐसा नहीं करते हैं तो हम अपने इतिहास से भी दूर रहते हैं और अगर हम अपने इतिहास से दूर रह-, रहते हैं तो हमको प्रेरणा भी नहीं मिलती है। तो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में हमने अपने कल्चर के बारे में, अपने मूवमेंट के बारे में, अपने इतिहास के बारे में पढ़ना है, जानना है और ना सिर्फ जानना है। देखो हम लोग किताबों में तो Dikshabhoomi कई लोग देखते होंगे, तो कैलेंडर्स में देखते होंगे, लेकिन यहाँ पर आने का जो, जो रिलैक्सेशन है, यहाँ पर आने के लिए जो एनर्जी मिलती है, उन चीज़ों के लिए Dikshabhoomi एक बार विज़िट ज़रूर करना चाहिए। अपने बच्चों के साथ, अपने बुजुर्गों के साथ, एक बार परिवार के साथ Dikshabhoomi ज़रूर आइए और यहाँ से वो ऊर्जा मिलेगी, वो शक्ति आपको मिलेगी, वो ताकत मिलेगी कि आप साल भर मनुवादियों से लड़ सकते हैं। तो यही हमारे साथियों से कहना चाहेंगे कि अगर आप कभी नहीं आए हैं तो ज़रूर आइए और हर साल आइए और इतना आइए कि रेशिम बाग वाले जो लोग हैं उनके उनको भी पता चले कि जो जय भीम वाले लोग हैं वो अपने मूवमेंट के साथ, अपने आंदोलन के साथ कितने ईमानदार हैं और कितना प्रेम है उनका इस मूवमेंट पर।
तमाम बातचीत हमने यहाँ से आपको रूबरू की है और जो कंफ्यूजन बड़े पैमाने पर धम्मचक्र प्रवर्तन दिन को लेकर, 14 अक्टूबर को लेकर जो चीज़ें चलती है उसके पीछे की जो वास्तविकता है वो भी हमने आपके साथ साझा की है। इस पूरी की पूरी बातचीत को लेकर आपकी राय, आपकी प्रतिक्रिया हमें लिखकर जरूर बताएं। बने रहे National Chaupal के साथ। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।